हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का हमारे नए प्रोग्राम एक नज़र में। इसमें आज हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF की। IMF यानी international monetary fund. इसके अंतर्गत हम किन किन विषयों पर बात करेंगे तो इसमें सबसे पहले हम इसका परिचय देखेंगे, फिर इसकी प्रकृति को समझेंगे कि आखिर ये किस तरीके का संगठन है या संस्थान है, फिर इसके प्रमुख कार्यों की बात करेंगे, इसके मुख्य उद्देश्यों पर नजर डालेंगे, इसका प्रशासन एवं संगठन किस तरीके का है उस पर हम चर्चा करेंगे, और फिर इसके प्रमुख प्रकाशन यानी जो पब्लिकेशंस है, जो इसकी रिपोर्ट्स हैं उस पर भी हम नज़र डालेंगे कि कौन-कौन से ये जो रिपोर्ट्स है या पब्लिकेशंस है वो प्रकाशित करता है। तो चलिए शुरू करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF के परिचय से। तो इसकी स्थापना 1930 के दशक की महामंदी के बाद 1944 में 44 सदस्य देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र के ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। इसके वर्तमान सदस्य देशों की संख्या कितनी है? ये है 190। इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। भारत 1945 में इसका सदस्य बना था। आइए अब बात करते हैं इसकी प्रकृति की। तो ये एक अंतर सरकारी संगठन है जो संयुक्त राष्ट्र की प्रमुख वित्तीय एजेंसी के रूप में कार्य करता है। ये वैश्विक आर्थिक विकास और वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा देता है। इसके प्रत्येक सदस्य देश को इसके वित्तीय महत्व के अनुपात में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी बोर्ड में प्रतिनिधित्व प्राप्त है। चलिए अब नजर डालते हैं इसके मुख्य उद्देश्य पर। तो इसमें शामिल है अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली की स्थिरता सुनिश्चित करना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं सतत आर्थिक विकास को प्रोत्साहन देना, बहुपक्षीय भुगतान प्रणाली को बढ़ावा देकर विनिमय प्रतिबंधों को समाप्त या कम करना, वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करना, विश्व भर में गरीबी को कम करने में सहायता करना आदि। अब बात करें इसके प्रमुख कार्यों की, तो ये सदस्य देशों को आर्थिक एवं तकनीकी सहायता प्रदान करता है। ये विनिमय दरों और अंतर्राष्ट्रीय भुगतान की प्रणाली के रूप में कार्य करता है, जो कि देशों व उनके नागरिकों को एक दूसरे के साथ लेन देन करने में सक्षम बनाती है। इसके अलावा ये निगरानी यानी surveillance तंत्र के रूप में भी काम करता है इत्यादि। चलिए बात करते हैं इसके प्रशासनीय संगठन की कि ये कैसे प्रशासित होता है और इसका जो संगठन की संरचना है वो कैसी है। तो IMF अपने सदस्य देशों द्वारा शासित होता है और उनकी ही सरकारों के प्रति जवाबदेह होता है। इसमें बोर्ड ऑफ गवर्नर होता है, जिसमें एक गवर्नर तथा प्रत्येक सदस्य देश के लिए एक वैकल्पिक गवर्नर होता है। सामान्यतः IMF और विश्व बैंक समूह के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की साल में एक बार बैठक होती है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक एवं वित्तीय समिति यानी आईएमएफएससी की बात करें तो इसमें 24 सदस्य होते हैं जो सभी सदस्य देशों का प्रतिनिधित्व करते हैं। का चुनाव बोर्ड ऑफ गवर्नर द्वारा किया जाता है। अब बात करते हैं IMF के प्रमुख प्रकाशन रिपोर्ट्स की, तो इसमें शामिल है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट यानी ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट और फिस्कल मॉनिटर।
तो व्यूअर्स, ये था हमारा आज का टॉपिक। कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे अगले एपिसोड में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।